Hi, a very good evening to all of you. मैं हूँ Dr. Manisha Mittal. मैं एक Ayurvedic doctor हूँ. इससे पहले मैंने अपनी वीडियो में कॉरोना से prevention के लिए कुछ immune booster herbs का discussion किया था. आज मैं अपने इस वीडियो के थूँ आपको कुछ dietary, बहुत simple से changes बताना चाहूँगी. जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि कॉरोना वाइरस हमारे respiratory system को affect करता है. तो मैं डायेट में आपको जो भी changes बताऊंगी वो वही होंगे जो respiratory system को strengthen करेंगे. और इस deadly virus से लडने में हमारी मदद करेंगे. इसके लिए मैं आपको कुछ simple tips देना चाहूँगी. तो लिटर यानि देर से दो लिटर पानी में 10-15 तुलसी लीव्स और मुलेठी की कुछ stem boil कीजिए. जब वो थोड़ा boil हो जाता है, यानि कि जब उसका extract water में आ जाता है तो आप उसको या तो strain करके या without straining किसी flask में store कीजिए और दिन भर इस water को, इस medicated water को drink कीजिए. इससे आपका respiratory system बहुत हद तक वैसे भी improve होगा और present situation में और helpful रहेगा आपके लिए. टिप नमबर टू इस जब भी हम दूद चाय जरूरी हम दो बार दिन में चाय दूद जरूर लेते हैं breakfast के साथ और mid evening में एक बार बच्चों को भी हम जरूरी दूद में देते हैं आप उसमें ginger and saffron ये बॉल केजिए अपने लिए आप only ginger भी enough रहेगा sufficient है बच्चों को थोड़ा केसर भी उसमें बॉल करके दीजिए few strands of kesar not much टिप नमबर 3 इस हमारी Indian staple diet होती है रोटी, सबजी, दाल, चावल इस तरह की चीजें लगभग हम रोज अपने day to day life में consume करते हैं खाते हैं आप लोग आटा जनली wheat आटा यूज करते हैं गेहू का आटा या हम सभी वही यूज करते हैं आप उसमें कुछ चने का आटा, रागी आटा, बाजरा आटा ये सब आड कीजिए साथ में flax seeds यानि के अलसी के बीज 1-2 टेबल स्पून होल फैमिली के लिए आप उस आटे में जो आप रोज अपनी रोटी के लिए डो बनाते हैं आप उसमें mix कीजिए इन सभी चीजों का hot temperament होने के कारण यानि के गरम तासीर होने के कारण ये respiratory system को एक soothing effect देते हैं and in this current scenario it would be helpful for all of us number 4 is citrus fruits citrus fruits का मतलब होता है vitamin C rich fruits ऐसे फल जिनमें vitamin C अधिक quantity में जाधा quantity में पाया जाता है वो आप जरूर consume कीजिए दिन में एक से दो serving जरूर रखे इसके कुछ examples में जैसे oranges यानि संत्रा sweet lime यानि की मौसंभी और guava जैसे के अम्रूद और एक बहुत ही important which is Indian gooseberry जो green आवला आता है कच्चा आवला उसमें vitamin C बहुत ample amount में पाया जाता है आप उसको raw form में या squash मुर्रब्बा की form में smoothie या चटनी में आप मिक्स कीजिए मिंट आमला कोरियंडर चटनी बनाए इस तरह से किसी भी तरीके से आप खुद भी लीजिए और पूरी फैमिली को दीजिए ठीक है तो मैं अपकी मैं अपनी तिप्स को कंक्लूड करती हूं तिप नम्बर वन तुलसी और मुलेथी वाटर तिप नम्बर तू जिंजर बॉल्ड मिल्क साफरन इंकेट्स नम्बर त्री सित्रूस प्रूट का जाग से जादा कंशंप्शन और नम्बर पूर मुल्टी ग्रें आटा इन अदेशन तो फ्लाक सेट्स निट अल्राइट तो आप इसको अपनी डायत में जरूर इंकलकेट कीजिए I hope you found you find this information useful. Thank you very much.